जैम आता दे दोस्तों कैसे हैं आप सब कॉमेंट बॉक्स में हरर महादेव लिखना ना भूलिएगा जोति सास्त्र के अनुसार को 27 नच्छत्र होते हैं सास्त्रों का मनुष्य की जीवन पर बहुत अलग अलग प्रभाव पड़ता है सास्त्रों के अनुसार कुछ नच्छत्र सुब और कुछ असुब माने गया है इनी मेंसे एक है गंडमूल नच्छत्र जिसे बेहदी असुब माना गया है इसे हम सतैसा के नाम से भी जानते हैं इस नचत्र में जन्मे लोगों का जीवन बेहधी उतल पुतल और तनाव भरा रहता है हाला कि सांती पूजा पाट करने से इसे सांत किया जा सकता है गंडमूल मूल सांती पूजा का सामागरे संपुर्ण लिष्ट वजन के साथ का वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है उसे भी जरूर देखिएगा यह समय में आपको पंचांग के अनुसार बता रहे हूं अगर आप चाहें तो अपने नज़्दी की किसी पंडित या फिर जोतिसी के साथ इस समय को साजा कर सकते हैं आईए जानते हैं गंडमूल का समय क्या होगा दिसंबर दोहजार तेश में गंडमूल सुरू होगा 12 दिसंबर दोहजार तेश दिन मंगलवार को सुबा 11 बचकर 57 मिनट से और गंडमूल का समापन होगा 14 दिसंबर दोहजार तेश दिन गुरुवार सुबा 9 बचकर 47 मिनट पर फिर से गंडमूल सुरू होगा 20 दिसंबर 2013 दिन बुधवार रात 10 बचकर 58 मिनट से और गंडमूल का अन्थ होगा 22 दिसंबर 2013 दिन सुकरवार रात 9 बचकर 36 मिनट पर फिर से गंडमूल सुरू होगा 30 दिसंबर 2013 दिन सनिवार सुबा 3 बचकर 10 मिनट से और गंड मूल का अन्थोगा 1 जन्वरी 2024 दिन सोम वार्थ सुबा आट बचकर 36 मिनुट तक I hope आपके लिए वीडियो इंफर्मेटिव रहा हो Like, Share and Subscribe करना ना भूलिएगा Thanks for watching